कुछ गांव के लोगों से और बाहरी लोगों से ऐसा भी पता चला है कि इस मंदिर के निर्माण में आदमियों का हाथ नहीं है, असुरों का हाथ है, असुरों के द्वारा ये मंदिर बनाया गया।
हाँ, असुरों के द्वारा बनाया हुआ मंदिर था।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्यारे से चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त दीपक सिंह राजपूत और अभी मैं मौजूद हूं एक ऐसे धार्मिक स्थल पे जो अपनी जगह पे काफ़ी ज़्यादा चर्चित में रहता है। उत्तर प्रदेश के पीपीगंज नगर में ये क्षेत्र स्थित है जिसका नाम गुरम पोखरा से जाना जाता है। और ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे कई सारी मान्यताएं हैं। हम अभी इस जगह पे मौजूद हैं और लोगों से बात करेंगे और जानेंगे क्या क्या रहस्य है, क्या इतिहास है इस जगह का, और आपको बताएंगे इस जगह। तो सबसे पहले हम चलते हैं मंदिर के मुख्य द्वार से मेन मंदिर को दिखाते हैं, उसके बाद में आगे का दृश्य दिखाते हैं आपको। यहाँ पे कई सारी मान्यताएं हैं, अधिकतर मान्यताएं लोगों यहाँ के आम लोगों से ही मिलती हैं और मुझे उतना जानकारी नहीं है, इसलिए यहाँ के कुछ जो निजी नागरिक हैं जो रेगुलर आते रहते हैं उनसे बातचीत करके ही हमें ज़्यादा जानकारियाँ प्राप्त होंगी। यहाँ सबसे पहले माता जी का मंदिर है और जय माता जी। सबसे पहले माता जी के मंदिर का दर्शन करिए और देखिए, ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे कुछ भी मांगने से सब कुछ मिल जाता है। आइए चारों तरफ आपको मंदिर का भ्रमण करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पे कुछ पीपल के पेड़ हैं जो देखिए यहाँ फर्श के अंदर से निकलकर बाहर की तरफ आए हुए हैं और ये काफ़ी जानकर असंभव होता है कि कैसे हो सकता है ये सब। ये देखो पत्थरों के बीच में से जो पेड़े निकले हुए हैं। आइए आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको हनुमान जी का मूर्ति दिखेगा। यहाँ पे आरती का कार्यक्रम चल रहा है, गुरुजी आगे हैं जो आरती कर रहे हैं और यहाँ पे माता काली जी का भी मूर्ति है, आप देख सकते हैं। जय माता जी। सभी मूर्तियों को अंदर से एक शीशे के अंदर रखा गया है ताकि ये सुरक्षित और ज़्यादा दिन तक ऐसे ही रखी पड़ी रहें, इन पे कोई।
दिक्कत ना आए, मूर्तियों ख़राब ना हो, इस वजह से इन्हें शीशे के अंदर रखा गया है। काफ़ी अच्छा लगता है, लोग इतने धार्मिक हैं यहाँ के, हर दिन यहाँ पे पूजा पाठ का कार्यक्रम लगा रहता है। और ये जो पोखरा आपको पीछे दिख रहा है यही वो पोखरा है। इस पर कई सारी मान्यताएं हैं। इस पोखरे में माना जाता था कि इस पोखरे में से पहले बर्तन निकलते थे ढेर सारे और लोग उसी पे निर्भर रहते थे। तो इसके बारे में मुझे अभी ज़्यादा खास जानकारी नहीं है, इसीलिए मैं अपनी तरफ से कुछ भी बना के नहीं बोलना चाहता। मैं चाहता हूँ कोई बड़े इसके बारे में बताएं। तो यहाँ पे इस मंदिर पे पूजा पाठ के अलावा और भी कई कार्यक्रम होते हैं, जैसे मुंडन हो गए, लोगों का जनेऊ हो गया, और जितने भी धार्मिक काम होते हैं अधिकतर काम यहाँ पे होते हैं। और कई लोग अपना रिश्ता नाता इस मंदिर से जोड़े हुए हैं, आज से नहीं बहुत पहले से। और काफ़ी अच्छा लगता है लोगों के प्रति इस मंदिर के लिए जो प्रेम भावना है, जो धार्मिक स्थिति है लोगों के प्रति और जो धर्म के प्रति प्रेम है, ये सब देख के यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगता है। मंदिर के चारों तरफ आपको कई दुकानें मिल जाएंगी जहाँ पे पूजा पाठ के सामान, कुछ बच्चों के खिलौने, जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे मुंडन से लेके कई कार्यक्रम होते हैं, तो अधिकतर बच्चे लोग भी आते हैं, परिवार लोग आते हैं, तो हर चीज़ यहाँ पे मिल जाता है। कुछ दुकानें भी हैं। और ये जो सबसे प्रसिद्ध चीज़ है इस पोखरे के बारे में, ये पोखरा यहाँ का सबसे प्रसिद्ध है। इसका इतिहास बहुत अद्भुत है। आपने मंदिर तो कई सारे देखोगे, पर ऐसा धार्मिक मंदिर बहुत कम देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे मैं बताया कि ये पूरा मंदिर पूरा इन पेड़ों से, इन बरगद के पेड़ों से ढका हुआ है, इन्हीं के ऊपर टिका हुआ है। तो ये काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है। इसके इतिहास के बारे में जानेंगे तो और आपकी जागरूकता बढ़ेगी। तो चलिए हम बाबा जी से बात करते हैं और पता करते हैं इस मंदिर के इतिहास के बारे में, इस मंदिर के रहस्य के बारे में। अभी यहाँ पे आरती का टाइम चल रहा है और देखिए माता जी यहाँ पे बाबा जी आरती कर रहे हैं।
ऊपर नहीं, पोखरा 33 एकड़ में है, दो गांव के बीच में पड़ता है, पचगांव और राखोखोर।
हाँ ठीक।
हाँ, दोनों गांव के बीच में पड़ता है। और पोखरे की मान्यता यह है कि जो लोग इस पोखरे में नहाते और वो करते हैं उनका कुष्ठ रोग ठीक हो जाता है। बहुत सारे लोग हैं, उदाहरण में बहुत बहुत लोग हैं। और
और ये मंदिर का निर्माण जैसे कब ये बना, इसके बारे में
मंदिर 15 साल पहले जीर्णोद्धार हुआ। मंदिर बहुत पुराना है, मंदिर का कोई पता नहीं है। 35 फुट नीचे जमीन से नीचे मंदिर बना हुआ है। पोखरा जो है 33 एकड़ का है। यहाँ के पुजारी सुरेंद्र नारायण द्विवेदी हाँ, हम बता रहे हैं, हमारे पांचवा छठवां पुश्त है।
आप हैं? आप कब से यहाँ पे हैं पुजारी? छठवां पुश्त से, मतलब आप ही का पूरा परिवार ऐसा करता चला गया है।
हाँ हाँ हाँ, हमारे का, हाँ हाँ। और हाँ,
कुछ गांव के लोगों से और बाहरी लोगों से ऐसा भी पता चला है कि इस मंदिर के निर्माण में आदमियों का हाथ नहीं है, असुरों का हाथ है।
असुरों के द्वारा बनाया हुआ मंदिर था और जीर्णोद्धार अभी हम आदमियों के द्वारा हुआ है।
असुरों के द्वारा ये मंदिर बनाया गया है, अभी हुआ है।
हाँ,
और कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं कि पोखरे में पहले बर्तन थालियाँ
हाँ, पहले लोग बताते थे कि एक नाय थी, नाय सोने की नाय थी जिस पर बर्तन रखा हुआ था, जो आदमी आता था बनाता था खाता था, कोई ले नहीं जाता था। एक आदमी लालची आया, उसके मन में लालच आ गई, वह लेके जाने लगा, अंधा हो गया, फिर वापस ला के रख दिया। तब से नाय और बर्तन सब पोखरे में डूब गया।
पोखरे में डूब गए हैं।
पोखरे में मछली बहुत बड़ी बड़ी है और एक टीला जो देख रहे हैं आपसे, आप चारों ओर से, ये टीला उन्हीं के जमाने का है, इधर कोई इसको बनाया निर्माण नहीं किया है।
हाँ, अभी निर्माण नहीं, लेकिन ये काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है।
हाँ
यहाँ पे हर साल लाखों हजारों लोग आते रहते हैं।
हाँ, काफी पसंद है। नौ हाँ हाँ हाँ, लाखों हजारों लोग आते हैं अपने अपने
मंदिर में मुख्यतः किस भगवान जी की पूजा होती है?
मंदिर में। माई दुर्गा की पूजा होती, समय माता की, बाकी और अगल बगल हनुमान।
और माना जाता है कि यहाँ पे जो भी मन्नत कोई लेके आता है पूर्ण हो जाता है।
हाँ, जो कोई मन्नत लेके आता है उसकी पूरी हो जाती है। हाँ हाँ, और बोलिए।
काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके।
हाँ, नहीं नहीं, और मंदिर के ऊपर एक बरगद का वृक्ष है, आज तक उसका कोई जड़ नहीं बता पाया।
आप पूजा पाठ में भी काफ़ी व्यस्त हैं। हाँ,
एक बहुत पुरानी नीम है, इसका भी कोई पता नहीं चलता कितने दिनों का है।
जी नहीं, अच्छा,
हाँ, और कुछ सहयोग से फतेह बहादुर योगी आदित्यनाथ के सहयोग से कुछ काम हुआ है।
हुआ, पूर्ण हुआ है।
हाँ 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 हाँ, हो गया।
हाँ, काफ़ी हाथ उन्होंने बटाया है इसमें। तो चलिए ठीक है, धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
हम पुजारी सुरेंद्र नारायण द्विवेदी, ग्राम पोस्ट फरधनी से आपको सारी जानकारियां दे रहे हैं।
ये सारी जानकारी पंडित जी से मिली गई होगी और काफ़ी कुछ कवर कर दिए और अपना कीमती समय पूजा पाठ के बीच हमें दिए, ये हमें भी काफ़ी अच्छा लगा। और जैसा कि इन्होंने बताया, इनकी पुश्ते पुश्ते 5-6 पुश्तों से ये यहाँ पे पूजा पाठ कर रहे हैं, तो आप समझ ही सकते हैं कि ये मंदिर कितना पुराना हो सकता है। और पंडित जी के द्वारा हमें प्रसाद ग्रहण करने का भी मौका मिला <laughs> जो बड़े भाग्य से मिलता है। जैसा कि बाबा जी ने बताया है, यहाँ के जितने भी पेड़ हैं उनके जड़ों का कोई अभी तक निवारण नहीं हो सका, किसी कोई पता नहीं लगा सकता कि इनके जड़ें कहाँ से आई हुई हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि यहाँ पे एक नीम का पेड़ है जो काफ़ी विशाल है और उसकी आयु अभी तक नहीं पता चल सकी है कि वो कितने आयु की है। ये जो पीछे आपको नीम का पेड़ दिख रहा है, ये काफ़ी पुराना नीम का पेड़ है। आप देख के लगा सकते हैं अंदाज़ा यहाँ पे, जैसा कि देख सकते हैं बाबा जी ने बताया ये कि यहाँ पे समय माता और दुर्गा माता जी का पूजा होता है। तो ये नीम का पेड़ जो है उन्हीं का पहचान है। नीम के पेड़ पे ही दुर्गा माता वास करती हैं और यहाँ पे मंदिर के मुख्य दर पे ही नीम का पेड़, विशाल पेड़ मौजूद है। ये काफ़ी विशाल पेड़ है, इसकी आयु का कोई अनुमान नहीं है। और यहाँ पे हाँ, बाबा जी ने ये भी बताया कि यहाँ पे जो मंदिर का निर्माण हुआ है उनमें पुरुषों का हाथ नहीं है, उसमें हम मानव का हाथ नहीं है। इस मंदिर के निर्माण में असुर का बहुत बड़ा योगदान है। असुरों के द्वारा इस मंदिर को बनाया गया है। ये बहुत विचित्र बात लगी हमें और ये सत्य है, क्योंकि बाबा जी की पुश्तें आज से 4-5 पुश्तें लगातार पूजा पाठ करते हुए आई हैं, तो इस पर यकीन करना ज़रूरी है। <laughs> जैसे कि आप देख सकते हैं, यही वो पेड़ हैं जो इस फर्श के अंदर तक गई हुई हैं और इनके जड़ों का अभी तक कोई पता नहीं लग पाया है कि इनके जड़ कहाँ तक हैं। तो और ये पेड़ ये चारों तरफ फैले हुए हैं, मंदिर के चारों तरफ ये पेड़ फैले हुए हैं और इन्हीं पेड़ों के बीच में ये मंदिर निर्मित है माता जी का। और यहाँ पे बाबा जी ने ये भी बताया है कि यहाँ पे जो भी विश मांगते हैं वो हर मनोकामना पूरी होती है। बड़े ही श्रद्धा के साथ लोग आते हैं श्रद्धांजलि यहाँ पे और अपनी अपनी दुख समस्याएं का निवारण पर पाते हैं। चारों तरफ ये बरगद के पेड़ इस मंदिर को लपेट के एक अलग ही शेप दिए हुए हैं और यहाँ पे कई लोग, कई धार्मिक श्रद्धांजलि हर साल हजारों लाखों की तादाद में आते रहते हैं। आप इनको देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि किस तरीके से पूजा होता है। चलिए आपको ये विशाल पोखरा का नज़ारा और भी मूर्तियां हैं जितनी भी हनुमान जी की, विष्णु जी की, सबकी मूर्तियों को दिखाते हैं। दोस्तों यही वो पोखरा है जिसके बारे में बाबा जी ने बताया है कि ये यहाँ से बर्तन निकलते थे और लोग उसी पे निर्भर रहते थे भोजन के लिए, खाने के लिए, हर चीज़ के लिए। पर कुछ चोर या फिर चोरी करने वाले लोगों ने उस बर्तन को चुराने की कोशिश की और उसे नाव से लेकर भागने की कोशिश की, परंतु वो जाते जाते रास्ते में ही अंधे हो गए, जिसकी वजह से वो बर्तन भी पानी में ही उसी समय समा गया और फिर ये कहानी यहीं तक थी। तो यही इस पोखरे को ध्यान से देखिए, यही वो पोखरा है और काफ़ी विशाल सा तालाब है। इसमें अभी कमल खिलते हैं, ढेर सारे कमल। अभी तो फिलहाल पानी ज़्यादा हो चुका है, पर पानी जब कम होता है तो चारों तरफ कमल कमल खिल जाते हैं। आगे मूर्तियों को भी दिखाते हैं आपको। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे हर तरफ पूजा पाठ की सामग्री और बच्चों के खिलौने, हर तरह की दुकान है यहाँ पे। यहाँ पे श्रद्धांजलियों के लिए हर चीज़, हर सुविधा है। दुकानें शाम तक खुली रहती हैं, सुबह से लेकर शाम तक, क्योंकि भीड़ लगी रहती है। अभी फिलहाल भीड़ नहीं है, धीरे धीरे नवरात्रि का टाइम आएगा और यहाँ पे नवरात्रि के समय ही दुर्गा माता की पूजा होती है ज़्यादातर, और उस समय हज़ारों की तादाद में यहाँ पे भीड़ लगी रहती है। यहाँ पे लाइनें लग जाती हैं सीढ़ी पे चढ़ने के लिए, चारों तरफ से भीड़ इतना होता है। और यहाँ पे बड़ी सी मूर्ति, अभी जल्द ही इसका निर्माण हुआ है, साल दो साल में। यहाँ पे बजरंगबली की बड़ी सी मूर्ति है।
यहाँ पे विष्णु जी का भी विशाल मूर्ति है, आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कैमरे की नज़र से। एक बार आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे विष्णु भगवान और शेषनाग के साथ में और माता जी की भी है। बहुत खूबसूरत मूर्ति है। हम ऊपर तक नहीं जा रहे हैं। और यहाँ पे श्रद्धांजलियों का भी विशेष ध्यान रखा जाता है, उनकी सुविधाओं का भी विशेष ध्यान रखा जाता है। यहाँ पीछे आप देख सकते हैं पुरुष महिला शौचालय भी है, हर चीज़ उपलब्ध है। यहाँ पे श्रद्धांजलियों की बेहद देखभाल करते हैं। जैसा कि पंडित जी ने बताया, यहाँ पे स्नान करने से सभी पाप मिट जाते हैं। ऐसा मान्यता है कि कहीं जाने से बेहतर है किसी तीर्थ स्थल पे, यहाँ पे अगर आप स्नान करते हैं तो यहाँ पे भी आपके पाप मिट सकते हैं। तो हम नहा तो नहीं सकते, केवल यहाँ पे कुछ पानी अपने ऊपर की ओर छींट सकते हैं ताकि हमारे पाप भी धुल जाएं। और यही सबसे खूबसूरती है भारत की, भारत में रहने वाली सभी धर्मों की कि मान्यता ही इन्हें बेहद खूबसूरत बनाती है। हमारा विश्वास ही इन्हें खूबसूरत बनाता है और हमारा यकीन कि जितने भी मिथ्स थे, जितने भी रहस्य थे, इस वीडियो में हमने पूरी कोशिश की जानने की। हमने यहाँ के पंडित जी से बात किया और जाना और काफ़ी कुछ क्लियर किया। तो वो केवल रहस्य नहीं है दोस्तों, ये सत्य है। और इन्हीं सत्यता से, इन्हीं यकीन से और इन्हीं धर्मों के प्रति प्रेम से ही हमारा धर्म, हमारा जो इतिहास है वो टिका हुआ है। भरोसा ही हमें आगे की ओर ले जाता है। और ये केवल रहस्य नहीं था, ये सच था। आज हमें जान के मिला और काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पे आके, लोगों से मिल के और यहाँ का नेचर देख के। अगर ज़िंदगी में कभी मौका मिले तो उत्तर प्रदेश के Gorakhpur ज़िले में मौजूद पीपीगंज नगर में मौजूद ये गुरम पोखरा नामक स्थित जगह तो ज़रूर आएँ लाइफ में और माता जी के दर्शन करें। खासकर आप नवरात्रि में आते हैं तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि उस समय काफ़ी दूर दूर से श्रद्धांजलि काफ़ी लोग आते रहते हैं। और यही खूबसूरती है हमारे धर्म की, हमारे हिंदू धर्म की। वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक्स के साथ। चलिए, धन्यवाद, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।